Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ अपना morning routine. और अभी सुबह के करीबन साढ़े पाँच बज रहे हैं और साढ़े पाँच बजे से मेरे दिन की शुरुआत हो जाती है। और अभी मैं कर रही हूँ फेस वॉश, क्योंकि अभी गर्मी आ गई है और मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, तो रात भर में मेरे चेहरे पर सुबह जब मैं उठती हूँ तो बहुत सारा ऑयल इकट्ठा हो जाता है, तो मुझे जो है फेस वॉश से ही अपना चेहरा जो है क्लीन करना पड़ता है। विंटर्स में तो मैं नॉर्मल पानी से ही अपना चेहरा धो लेती हूँ, पर गर्मियों में जो है फेस वॉश यूज़ करना पड़ता है। यहाँ थोड़ी सी एक्सरसाइज कर रही हूँ अपने चेहरे की इस तरह से, और कौन-कौन इस तरह से फ़िश बना सकता है अपने मुंह से मुझे ज़रूर बताना <laughs> कमेंट्स में। तो थोड़ी सी एक्सरसाइज कर ली अपने फेस की, फेस वॉश कर लिया है। और जिस बाथरूम में मैंने फेस वॉश किया है वहीं पर लगी हुई है मेरी ये वॉशिंग मशीन। तो सुबह सुबह मशीन भी लगा देती हूँ मैं, ताकि जब मैं बाकी सारा घर का काम करूँ तो कपड़े धुल कर रेडी हो जाए और फिर मुझे बाद में इसको अलग से टाइम नहीं देना पड़ता है मशीन के लिए। तो सुबह उठते ही मेरा यही काम होता है, सबसे पहले मशीन लगा देती हूँ और उसके बाद जो है मैं आ गई हूँ अपनी मॉर्निंग ड्रिंक लेने। हाँ जी, चाय वगैरह मैं कुछ नहीं पीती हूँ। सुबह सुबह मैं पीती हूँ गरम पानी नींबू के साथ, क्योंकि मेरा वेट बहुत ज़्यादा है, मुझे वेट कम करना है और इसका सबसे अच्छा तरीका है, सबसे अच्छा उपाय है नींबू पानी। तो एक गिलास गरम, गहरा गरम पानी लिया है, नींबू डाल लिया है उस पर, थोड़ा सा नमक डालती हूँ, शहद मैं नहीं डालती क्योंकि मुझे सुबह सुबह नहीं शहद अच्छा लगता है। हल्का सा मैंने थोड़ा सा इसमें सेंधा नमक डाल दिया है और बहुत गर्म गर्म पानी है तो उसको सिप सिप करके मैं आराम से बैठ कर रिलैक्स होकर अपने आप को दो तीन मिनट देकर और बैठकर यहाँ पर पी रही हूँ आराम से नींबू पानी। और नींबू पानी पीने के बाद मैं आ गई हूँ अपनी छत पे, जहाँ पर बहुत ही प्यारा सनराइज़ हो रहा है, क्योंकि अभी टाइम हो गया है सुबह के करीबन साढ़े छः बज गए हैं और सनराइज़ हो रहा है। और ये मैंने रिकॉर्ड किया है आप लोगों के लिए भी, मेरे लिए भी अच्छा लग रहा है। सुबह सुबह काफ़ी अच्छी ठंडी ठंडी हवा चल रही है, ऊपर चिड़िया चीं-चीं कर रही है, चिड़ियों की आवाज़, कोयल की आवाज़। तो सुबह जल्दी उठने का ये फ़ायदा है कि सुबह जल्दी उठो, मौसम का मज़ा लो और अच्छे से अपने दिन की शुरुआत करो। तो सुबह काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है। हाँ जी, अभी मैं करूँगी कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए वॉक, जो कि मैं अपनी छत पे ही कर लेती हूँ, क्योंकि छत काफ़ी बड़ी है तो बाहर जाने की कहीं ज़रूरत नहीं है। घर काफ़ी बड़ा है, चाहे घर में बाहर की तरफ घूम लो या फिर छत पे घूम लो, पर छत पे जो है सुबह सुबह काफ़ी अच्छी हवा चलती है तो मुझे छत पे घूमना अच्छा लगता है। तो छत पर थोड़ी देर घूमने के बाद करीबन आधा एक घंटा मैं वॉक करती हूँ। कभी जैसे टाइम होता है तो एक घंटा भी हो जाता है और कभी टाइम कम होता है तो आधा घंटा भी हो जाता है। उसके बाद जो है मैं आ गई हूँ नीचे और सारे जो खिड़की दरवाज़े पर्दे वर्दे सब हटा दूँगी, खिड़कियाँ सारी खोल दूँगी, तो क्योंकि बाहर जो है सुबह सुबह बहुत अच्छा मौसम रहता है, बहुत ठंडी ठंडी हवा चलती है। तो जो ठंडी ठंडी हवा है वो अंदर आ जाए, मेरा घर भी ठंडा ठंडा हो जाए, मौसम अच्छा हो जाए, फ्रेश हवा आनी भी चाहिए घर के अंदर। दिन में तो सारा कुछ मैं घर में पर्दे वर्दे खिड़कियाँ बंद करके रखती हूँ, क्योंकि दिन में बहुत गर्मी होती है, लू चलती है हमारे यहाँ पे, तो गर्म हवा आती है। तो सुबह सुबह मैं सारी खिड़कियाँ खोल देती हूँ ताकि फ्रेश हवा अंदर आ जाए। और उसके बाद जो शुरू हो गया है घर के काम, सबसे पहले मैं झाड़ू लगाती हूँ हमारी इस बालकनी में, क्योंकि फिर बाद में यहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप हो जाती है और धूप में यहाँ पर झाड़ू लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और मेरे घर के सामने ही मार्केट है, तो मार्केट भी खुल जाता है, तो उसके बाद जो है यहाँ पर थोड़ा झाड़ू लगाना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। तो सुबह सुबह सबसे पहले झाड़ू मैं यहीं लगाती हूँ। और इस बालकनी में जो है मिट्टी भी बहुत ज़्यादा आती है, क्योंकि दिन में बहुत ज़्यादा है हमारे यहाँ पे अभी हवा चलती है, लू चलती है, तो मिट्टी भी बहुत ज़्यादा आ जाती है, इकट्ठी हो जाती है। तो डेली यहाँ पे झाड़ू लगानी होती है। तो बस बालकनी में झाड़ू लगा दूँगी और उसके बाद जो है यहाँ पे जो भी पेड़ पौधे ये रखे हुए हैं उनमें पानी डालने की ड्यूटी है मेरी। तो उसके <laughs> बाद जो है मैं डालूँगी यहाँ पे सारे पेड़ पौधों में पानी, इनकी देखभाल मैं ही कर हाँ जी, अभी कर रही हूँ थोड़े से योगासन। बहुत ज़्यादा उछल कूद वाली एक्सरसाइज मैं नहीं करती हूँ, हल्की फुल्की थोड़ी सी योगा, थोड़े से आसन यही करती हूँ बस आराम से बिल्कुल। और यहाँ पर सूर्य नमस्कार कर रही हूँ, अभी अभी शुरू किया है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, एक हफ़्ता हुआ है मुझे शुरू किए हुए। तो अभी अभी करती हूँ मैं दस बारी और फिर धीरे धीरे इसकी क्वांटिटी बढ़ा दूँगी। कोशिश कर रही हूँ, देखो कितने दिन तक मैं कर पाती हूँ ये। और यहाँ पे जो है बुलबुल सो रही है और बस थोड़ी देर आसन करने के बाद जो है मैं आ गई हूँ बुलबुल की तैयारी करने स्कूल की, क्योंकि उसको स्कूल भेजना है। तो यहाँ पर उसकी ड्रेस वगैरह सब मैं निकाल कर रख दूँगी और फिर उसको उठाऊँगी उसके बाद में मैं। और बस अभी आ गई हूँ मैं किचन में, बुलबुल को उठा दिया और उठाकर उसको भेज दिया मैं नहाने के लिए, ब्रश करने के लिए। तो वो अपना ब्रश, नहाना वो सब खुद से ही कर लेती है। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए भी नींबू पानी, उनको मैं ठंडा नींबू पानी देती हूँ, जो मैं पहले भी बहुत सारे व्लॉग्स में बता चुकी हूँ। तो यहाँ पर बच्चों के लिए मैंने चीनी वाला नींबू पानी बना दिया है और सब लोग मेरे घर में सुबह सुबह नींबू पानी ही पीते हैं। कुछ लोग गर्म पी लेते हैं, कुछ ठंडा पी लेते हैं। बच्चे ठंडा पीते हैं और मैं जी गर्म नींबू पानी पीते हैं। तो बस नींबू पानी बना दिया है और उसके बाद जो है यहाँ पर मैं कर रही हूँ टिफ़िन की तैयारी, बुलबुल के टिफ़िन की तैयारी। तो आज टिफ़िन में बना रही हूँ पनीर के परांठे। हाँ जी, पनीर के परांठे बन रहे हैं। मेरे बच्चे जो है आलू के परांठे नहीं खाते, आलू मेरे घर में बहुत कम बनता है, पनीर के परांठे जो है फिर भी वो खा लेते हैं। टिफ़िन में यही सब जाता है, पनीर के परांठे, आलू के परांठे हो गए, या फिर कभी सैंडविच बना देती हूँ, कभी पोहा बन जाता है, या फिर बेसन के चिल्ले बन जाते हैं। तो यही सब बच्चे जो भी चीज़ खाते हैं वही बनता है नाश्ते में, जो बच्चे खाते हैं। <laughs> तो यहाँ पर मैंने बनाए हैं आज पनीर के परांठे। और किस किस को पसंद है पनीर के परांठे ज़रूर बताना। मैंने तो बस सिंपल से बनाए हैं, पनीर को मैश किया, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी मिर्ची, थोड़ा सा गरम मसाला, बस यही चीज़ें मैं डालती हूँ। आप लोग किस तरह से बनाते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। ठीक है जी।
जब तक मैं टिफ़िन बनाती हूँ, तब तक बुलबुल जो है नहाकर ब्रश करके रेडी हो जाती है अच्छे से, खुद से ही स्कूल ड्रेस वो पहन लेती है, उसे तैयार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो खुद से ही कर लेती है अपना काम। और हाँ, हफ़्ते में एक दो दिन जो है मैं उसको अच्छे से नहला देती हूँ, क्योंकि छोटी है अभी तो खुद से बच्चे इतना अच्छे से नहीं नहाते हैं। तो हफ़्ते में एक दो दिन जो है मैं उसे नहला देती हूँ, बाकी डेली में जो है वो खुद से ही नहाती है, खुद से ही तैयार हो जाती है। और अभी मैं बना रही हूँ उसके बाल, जो सबसे बड़ा टास्क होता है मेरे लिए सुबह में, क्योंकि बाल काफ़ी बड़े हैं और उलझ जाते हैं तो बहुत टाइम लगता है बनाने में भी, सुलझाने में भी। तो हालाँकि लिवॉन लगा के बनाती हूँ उसके बाल पर फिर भी वो नाटक कर रही है उसको कि दर्द हो रहा है उसको, और नाश्ता दे दिया है, वो नाश्ता कर रही है, बाकी सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं, देव जी अपने काम में लगे हुए हैं, गुड्डू अपने काम में लगी हुई है, और मेरा काम ये रहता है। बाकी जो सारे घर की साफ़ सफाई है वो मैं देव जी के शॉप पे जाने के बाद और बुलबुल के स्कूल जाने के बाद ही करती हूँ, क्योंकि वो मैं आपको आगे बताऊँगी मैं क्यों बाद में करती हूँ। <laughs> तो और चाहे कितना भी जल्दी उठा दो, मैंने इसको करीब, इसकी नौ बजे की स्कूल होती है, मैंने इसको आठ बजे उठा दिया था, पर फिर भी ये लेट कर देती है, पता नहीं बाथरूम में क्या करती है, बाथरूम में घुस जाएगी फिर बाहर नहीं निकलेगी। तो अभी देव जी इसको फटाफट सॉक्स पहना रहे हैं साथ ही साथ, और साथ ही साथ मैं इसके बाल बना रही हूँ। और इसने कुछ भी नहीं लगाया था, नहा के बस कुछ भी लगाती नहीं है मैडम, रोज़ मुझे झूठ बोलती है कि हाँ मैंने लगा लिया, तो बस इसको लोशन वगैरह लगा दिया है। और अब बुलबुल जा रही है स्कूल, और उसके बाद जो है शुरू हो जाएंगे मेरे सारे घर के काम। हाँ जी, तो अब लग गई हूँ मैं अपने काम पे, और सबसे पहले मुझे साफ़ करनी है ये अपनी डाइनिंग टेबल, जिसे मैं रात को बिल्कुल क्लीन करके छोड़ती हूँ। मैं एक भी सामान जो है डाइनिंग टेबल पे एक्स्ट्रा फालतू सामान मैं नहीं रखती हूँ। रात को मैं सब कुछ हटा देती हूँ और सुबह में जो है सारा सामान इस तरह से आके डाइनिंग टेबल पे आ जाता है। देजी सब्जियाँ लाए हैं, डाइनिंग टेबल पे ला के बिखेर दी हैं। और बुलबुल गई है स्कूल, तो वो नाश्ता करके गई है, उसकी प्लेट पड़ी है, उसका लोशन पड़ा है, उसकी कंघी पड़ी है, बाकी लैपटॉप पड़ा है गुड्डू का, और जो नींबू पानी के ग्लास, जो नींबू पानी पिए है वो ग्लास पड़े हैं। तो सबसे ज़्यादा गंदी मेरी डाइनिंग टेबल होती है, चाहे मैं कितना भी रात को इसको समेट के छोड़ दूँ। बाकी मैं घर के जो भी रूम वगैरह हैं मेरे, उनको मैं मोस्टली रात को ही कोशिश करती हूँ कि मैं समेट के छोड़ दूँ, ताकि सुबह में मुझे सफाई में ज़्यादा टाइम ना लगे। तो हाँ, एक ये रीज़न भी है कि मैं जो है देवजी और बुलबुल के स्कूल जाने के बाद ही घर की साफ़ सफाई क्यों करती हूँ, क्योंकि अगर मैं सुबह में जल्दी उठ के घर की सारी साफ़ सफाई कर दूँगी तो डाइनिंग टेबल की हालत वही हो जानी है, या घर में भी जो है सारी चीज़ें बिखर जाती है। फिर बाद में दोबारा वो चीज़ करने से अच्छा है कि उनके जाने के बाद ही मैं जो है सारी साफ़ सफाई करूँ। और बाकी वैसे भी घर में जब सब लोग इधर उधर घूमते रहते हैं तो साफ़ सफाई अच्छे से नहीं होती। जब लोग बीच बीच में आते हैं ना, तो जितना तो अच्छे से झाड़ू लगती है और पोछा भी नहीं लगता है। और जब मैं पोछा लगाऊँ और बीच बीच में कोई घूमे तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। <laughs> तो मैं जब देवजी और बुलबुल चले जाते हैं तभी मैं पोछा लगाती हूँ। और आज तो देवजी भी जल्दी चले गए हैं शॉप पे, क्योंकि उन्हें कुछ काम आ गया है, वरना तो देवजी जो बुलबुल को स्कूल से छोड़कर आने के बाद पूजा करते हैं और उसके बाद वो जाते हैं। तो आज पूजा भी मुझे ही करनी है, तो फटाफट जो है मैं अब लगा लूँगी झाड़ू, उसके बाद मैं लगाऊँगी पोछा और फिर मैं करूँगी पूजा। और ये देखिए रूम वगैरह मैंने सारे रात को ही मैं जो है समेट के छोड़ देती हूँ।
और ताकि सुबह में जो है मुझे ज़्यादा टाइम ना लगे, फटाफट जो है मेरा काम हो जाए। तो बच्चे को रूम एकदम क्लीन है, बस नीचे नीचे से मुझे झाड़ू लगानी है। बेडशीट वगैरह मैंने रात को ही ठीक कर दी थी, बाकी जो बुलबुल इधर उधर खिलौने वगैरह बिखेर देती है वो भी मैं रात को ही समेट के छोड़ देती हूँ। तो ये फ़ायदा हो जाता है अगर रात को हम ये चीज़ें करके छोड़ दें तो सुबह में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और कौन-कौन ऐसा करता है, कौन-कौन रात में ही अपना घर समेट के छोड़ता है, मुझे ज़रूर बताना ये भी कमेंट्स में, मुझे अच्छा लगेगा, मुझे अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। बस उसके बाद झाड़ू लगा दिया मैंने और उसके बाद जो मेरे जो भी इंडोर प्लांट्स हैं उनमें पानी दे रही हूँ, क्योंकि अभी गर्मी आ गई है तो डेली इनमें पानी डालना पड़ता है। सर्दियों में तो फिर भी मैं जो है एक दो दिन छोड़कर इनमें पानी डालती थी, पर अभी जो है डेली में इनमें भी पानी देना पड़ रहा है। और उसके बाद अब मैं लगा रही हूँ पोछा। पोछा मैं अब डेली लगाती हूँ, सर्दियों में तो फिर भी एक दो दिन, एक दिन छोड़ के मैं लगा देती थी, पर अब गर्मी आ गई है, धूल मिट्टी आ ही जाती है थोड़ी सी, अगर पोछा ना लगाए तो अच्छे से साफ़ सफाई नहीं होती है। और वैसे भी मेरे घर में इस तरह की टाइल्स लगी हुई है, तो अगर इन पर अच्छे से पोछा ना लगाए तो इन पर मिट्टी दिखती है। तो बस अभी मैं लगा लूँगी पोछा। तो सुबह में इस तरह से होते हैं मेरे घर के काम सारे। घर की सारी साफ़ सफाई हो गई है और अब हम भी साफ़ हो गए हैं, मतलब नहा ली हूँ और आज हेयर वॉश किया है क्योंकि गर्मियाँ हैं तो आज क्या मतलब मेरा तो आजकल ये एक दिन छोड़कर एक दिन डेली में ही हेयर वॉश हो रहा है, चाहे सिंपल पानी से ही कर लूँ पर वॉश करना पड़ता है बालों को, क्योंकि गर्मियों में पसीने से अजीब सी चिप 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 हो जाती है बालों में, वो मुझे नहीं अच्छा लगता। तो बस नहा ली हूँ, हेयर वॉश कर लिया है और अभी मैं कर रही हूँ पूजा। तो सबसे पहले लड्डू गोपाल जी को यहाँ पे मैंने स्नान करवा दिया है। वैसे देव जी ही करते हैं सुबह की पूजा, पर आज जैसे उनको काम आ गया या फिर कभी और भी मतलब कभी जैसे उनको कोई काम आ जाता है वो नहीं कर सकते तो मैं करती हूँ सुबह की पूजा। वरना मुझे सुबह जैसे बच्चों का टिफ़िन बनाना, घर की साफ़ सफाई करना, इतना सारा काम हो जाता है, तो मेरी थोड़ी सी हेल्प हो जाए इस वजह से भी, और देव जी को अच्छा भी लगता है सुबह की पूजा पाठ करना, तो सुबह की पूजा जो है वही करते हैं। पहले मेरे ससुर जी करते थे, यानी मेरे पापा जी करते थे, और अभी जो है वो सुबह की पूजा देव जी करते हैं। पर आज मैं कर रही हूँ तो लड्डू गोपाल जी को यहाँ पे स्नान करा दिया है, चंदन का तिलक लगा दिया है, अच्छा से श्रृंगार कर दिया है, सुंदर सुंदर ड्रेस पहना दी है, और अब मैं कर रही हूँ शिवलिंग की पूजा। तो हमारे यहाँ पे यही कहा जाता है कि शिवलिंग जो है सूखे नहीं रहने चाहिए, मतलब अगर कोई घर में अगर शिवलिंग रखता है तो उनको स्नान करवाना बहुत ज़रूरी होता है। तो और लड्डू गोपाल जी जो है वो भूखे नहीं रहने चाहिए, तो इस तरह से कहा जाता है हमारे यहाँ पे। तो बाकी मैं जो है लड्डू गोपाल जी को डेली नहलाती हूँ उनको, और भोजन भी जो हम खाते हैं वही हम खिलाते हैं। और इधर जो है हाँ पूजा के जो भी बर्तन थे वो मैंने सुबह में क्लीन कर लिए थे। और अभी जो है चंदन का तिलक कर रही हूँ, सारे भगवान जी का श्रृंगार करूँगी। तो इस तरह से होती है मेरी मॉर्निंग की पूजा, जब मैं कभी करती हूँ, जब मुझे टाइम लगता है, जब मुझे मौका मिलता है। तो आज जैसे मुझे मौका मिला है तो इस तरह से होती है मेरी मॉर्निंग की पूजा। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा छोटा सा morning routine. अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग या वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye, Radhe Radhe ji.